तो नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको दिखाने के लिए लेकर जा रहे हैं गुजरात के सौराष्ट्र में बसे एक ऐतिहासिक शहर की। जी हाँ दोस्तों, जूनागढ़ शहर। जूनागढ़ शहर में बसे girnarparvat. तो अब हम आ चुके हैं जूनागढ़ शहर के पास भवनाथ तड़ेटी में। जी हाँ दोस्तों, भवनाथ तड़ेटी से ही गिरनार पर पहुंचा जा सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ से साफ girnarparvat दिखाई दे रहा है। हम जिस आश्रम में रुके हैं उसके बाहर से ये सुंदर नज़ारा girnarparvat का रात को ऐसे दिखता है। भवनाथ तड़ेटी में रुकने के लिए बहुत सारे आश्रम आपको यहाँ पर मिल जाएंगे भवनाथ तड़ेटी में। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारी होटलें, गेस्ट हाउस और सबसे ज़्यादा आश्रम भवनाथ तड़ेटी में है। ये है सुबह का खूबसूरत नज़ारा जहाँ से girnarparvat दिखाई दे रहा है। दोस्तों आप वीडियो में देख सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हम आ चुके हैं एक नई जगह पे। आप देख सकते हैं जो हमारे पीछे दिखाई दे रहा है वो है girnarparvat. girnarparvat जो कि गुजरात का सबसे बड़ा पर्वत है। ऊपर माता अंबाजी और भगवान दत्तात्रेय विराजमान है। तो हम जल्दी लेके चलेंगे आपको गिरनार दर्शन पे, तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों, girnarparvat के ऊपर जाने के लिए हम पैदल नहीं जा रहे हैं, ज़्यादातर लोग पैदल जाते हैं, दस हज़ार सीढ़ियाँ हैं, लेकिन हम जाएंगे रोपवे में। तो फिलहाल अभी हम जा रहे हैं रोपवे की टिकट लेने के लिए। तो,
तो रोपवे का टिकट बुकिंग हमने कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, रोपवे का टिकट बुकिंग आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑफलाइन यहाँ पे जो ऑफिस बना हुआ है वहाँ से भी आप बुकिंग कर सकते हैं। तो हमने ऑनलाइन टिकट बुकिंग कर लिया है और फाइनली हम आ चुके हैं रोपवे स्टेशन पे। जी हाँ दोस्तों, ये रोपवे स्टेशन के बाहर से कुछ ऐसा दृश्य दिखाई देता है girnarparvat का और बहुत ही अच्छा बना हुआ है जूनागढ़ का रोपवे स्टेशन। आप वीडियो में देख सकते हैं।
रोपवे आप देख सकते हैं, ये जूनागढ़ का रोपवे बहुत ही अच्छा बना हुआ है। और अब हम अंदर पहुंच चुके हैं रोपवे के, यहाँ से जाएंगे। ये है रोपवे का स्टेशन है और junagadhgirnar ropeway स्टेशन पे हम आ पहुँचे हैं। तो नमस्कार दोस्तों, फाइनली जो मैं आपको बता रहा था कि गिरनार हम रोपवे से जाएंगे, तो रोपवे शुरू हो चुका है और रोपवे से हमने गिरनार पे जाना शुरू कर दिया है। एक सुंदर दृश्य आप देख सकते हैं गिरनार का, हम देख सकते हैं।
तो फाइनली हमने girnarparvat पर जाने का हमारा सफ़र शुरू कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको एक और बात बता दें कि ये जो रोपवे बना हुआ है वो रोपवे भवनाथ तड़ेटी से अंबाजी मंदिर तक बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, और यह रोपवे जो है जूनागढ़ का girnarropeway जो है वो एशिया का सबसे लंबा रोपवे ऐसा कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये तकरीबन नौ सौ मीटर लंबा रोपवे है और इसे तय करने में तकरीबन नौ से ग्यारह मिनट का समय लगता है। तो जी हाँ, कुछ ही क्षणों में हम पहुंच जाएंगे मां अंबाजी के दरबार में। जी हाँ, आप देख सकते हैं हम पहुंच चुके हैं अंबाजी। यह है मंदिर, मां अंबा का मंदिर जिसे अंबाजी कहा जाता है। तो हम पहुंच चुके हैं अंबाजी मंदिर पे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से जो नीचे दिखाई दे रहा है वो मंदिर जो है वो है भगवान नेमीनाथ का मंदिर। वहाँ पे अगर आपको जाना है तो यहाँ से आप वापस सीढ़ियाँ उतर कर, थोड़ी ही सीढ़ियाँ उतर कर वापस आप वहाँ पर जा सकते हैं।
ऊपर से कुछ जो दृश्य है girnar पर्वत से, कुछ ऐसा दृश्य अंबाजी मंदिर से खूबसूरत दृश्य आप देख सकते हैं। चारों ओर पहाड़ियाँ और बीच में बसा यह girnar पर्वत। जी हाँ दोस्तों, तो अब हमारा जो सफ़र है माँ अंबाजी के मंदिर से भगवान दत्तात्रेय मंदिर जाने का जो रास्ता है वो पैदल तय करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, पैदल वहाँ पर पच्चीस सौ सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। वो पच्चीस सौ सीढ़ियाँ जो हैं वो उतरकर और चढ़कर वापस वहाँ तक जाना होगा। तो अब हम यह जो रास्ता है ये कठिन रास्ता, पहले यहाँ से सीढ़ियाँ उतरनी पड़ेंगी, उसके बाद सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ेंगी। तो अब यह कठिन रास्ता है, अब हम पैदल यहाँ से जा रहे हैं। हम भगवान दत्तात्रेय मंदिर जाने के लिए हम निकल चुके हैं, आप देख सकते हैं वीडियो में। अब हम आपको दिखाएंगे कि अब सीढ़ियों से कैसे वहां पर पहुंचा जा सकता है। तो फाइनली गुरु दत्तात्रेय चरण पादुका तक हम पहुंच गए हैं। यहाँ पर मुख्य प्रवेश द्वार बनाया गया है। यहाँ से दो रास्ते पड़ते हैं, एक जो है वो चरण पादुका की और ऊपर की साइड जाता है, तो दूसरा जो रास्ता है नीचे वो वहाँ पे एक आश्रम बना है, वहाँ पे जाता है। तो आप देख सकते हैं वीडियो में। अब हमको सीढ़ियाँ चढ़नी होगी। अब सीढ़ियाँ चढ़कर हमें भगवान दत्तात्रेय मंदिर पहुँचना होगा। धीरे धीरे हम जा रहे हैं,
धीरे धीरे हम अपनी मंजिल की ओर जा रहे हैं और धीरे धीरे सीढ़ियाँ चढ़कर हम भगवान दत्तात्रेय जी मंदिर के पास पहुंच गए और फाइनली हम आ पहुंचे हैं भगवान दत्तात्रेय मंदिर पे। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं वीडियो में, बस यहाँ तक ही वीडियो और फोटोज़ अलाउड हैं, उसके बाद वीडियो फोटो अलाउड नहीं है। तो फाइनली हम आ पहुँचे हैं girnar पर्वत की टोंच पर, यानी कि भगवान दत्तात्रेय जी की जो चरण पादुकाएँ वहाँ पर। दोस्तों girnar पर्वत पर जाने के लिए बेस्ट समय जो है वो है ठंडी का समय है। दिसंबर में, जनवरी में आप जाएंगे तो वहाँ पे बहुत ही सुंदर आपको नज़ारा देखने को मिलेगा और ज़्यादा थकान भी नहीं लगेगी और ज़्यादा धूप भी नहीं लगेगी। इसके अलावा बारिश के मौसम में यहाँ तो बहुत ही सुंदर दृश्य देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन बारिश के मौसम में यहाँ पर कभी girnar पर्वत खुला रहता है तो कभी बंद रहता है। जी हाँ दोस्तों, कभी बंद भी रहता है ज़्यादा बारिश में।
दोस्तों ये जो पीछे आपको गेट दिखाई दे रहा है वो है गिरनार भगवान दत्तात्रेय पे जाने का गेट है। हम वहाँ से वापस लौट कर आ गए हैं। अब हम वापस जा रहे हैं, वापस अंबाजी हमको जाना पड़ेगा। जुनाड़ा जाऊं के डामो कुंड नावूं, हाल तने हाल सौराष्ट्र बताऊं।
तो भगवान दत्तात्रेय के दर्शन कर कर वापस हम अंबाजी आ चुके हैं। अंबाजी तक जो रोपवे चलता है तो रोपवे का हमारा रिटर्न टिकट था, तो हम रिटर्न टिकट में वापस हम नीचे भवनाथ जा रहे हैं रोपवे से।
फाइनली हम गिरनार जो पर्वत है उसके ऊपर जाके आ गए हैं। हम गए थे रोपवे में, अंबाजी तक रोपवे जाता है। उसके बाद जो है अंबाजी के बाद आपको पैदल जाना पड़ता है। पहले पंद्रह सौ सीढ़ियाँ नीचे उतरनी पड़ती है, फिर हज़ार सीढ़ियाँ ऊपर चढ़नी पड़ती हैं। इस तरह से अगर आप रोपवे में भी जाते हैं तो आपको पाँच हज़ार कुल पाँच जो पाँच हज़ार जो सीढ़ियाँ हैं वो चढ़नी उतरनी पड़ती हैं, पच्चीस सौ जाने की, पच्चीस सौ आने की। फाइनली हम रोपवे में और पैदल दोनों से
girnarparvat जाके आए हैं, वहाँ पे दर्शन करके आए, बहुत ही अच्छा लगा। आप कभी भी आएँ girnarparvat पे ज़रूर आएँ। हम यहाँ पे रुके थे, गोरक्षनाथ जो आश्रम है वहाँ पे रुके थे।
तो आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को आपके सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।